हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका हमारे इस चैनल पर स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं online shopping करते समय आपको चार पॉइंट चेक कर लेना है। कौन से चार पॉइंट है वो चलिए इस वीडियो में जानते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों चारों चार पॉइंट इम्पोर्टेंट ही है और दोस्तों आखिरी जो चौथा पॉइंट है वो तो आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो आप वीडियो को आखिरी तक देखें ताकि आप भी जान सके। पॉइंट नंबर वन, तो दोस्तों पॉइंट नंबर वन में आपको सबसे पहले तो आपको कंपनी चूज कर लेनी है। कौन सी कंपनी, जैसे कि अमेज़ोन है, फ्लिपकार्ट है, उसमें कोई भी कंपनी आप ऑनलाइन कंपनी चूज़ कर सकते हो। उसमें आपको देख लेना है कि कंपनी का स्पेलिंग कौन सा है। जैसे कि अमेज़ोन है तो अमेज़ोन का स्पेलिंग आपको चेक कर लेना है, क्योंकि अभी कुछ कंपनियां ऐसी निकल कर आ रही है कि फेक होती है और आपको कस्टमर को ठग लेती है। तो उसके लिए आपको कंपनी चूज़ करनी है और उसका स्पेलिंग साइट पर चेक कर लेना है कि सही है, उसके बाद ही आपको शॉपिंग करना है। पॉइंट नंबर टू, तो दोस्तों दूसरे पॉइंट की बात करें तो आपको पहले तो ऑफलाइन में जाके प्राइस चेक कर लेना है और दूसरा कि आपको वही प्राइस कंपेयर करना है ऑनलाइन। तो ऑनलाइन में कौन सा वो प्राइस है और ऑफलाइन में कौन सा प्राइस है वो चेक करने के बाद ही आपको ऑर्डर करना है। पॉइंट नंबर थ्री की बात करें तो हम इसमें आपको सबसे पहले आपको कस्टमर के रिव्यू देख लेने हैं, उसमें वो स्टार रेटिंग भी देख लेना है। जैसे कि आपको एक दो कस्टमर रिव्यू नहीं देखना है, प्रोडक्ट पर सबसे ज़्यादा कस्टमर रिव्यू हो उस प्रोडक्ट को देखना है और उसमें देखना है कि कौन से कस्टमर रिव्यू अच्छे हैं या बुरे हैं। उसके बाद अच्छे रिव्यू है तो ही आपको ऑर्डर करना है, बाकी ऑर्डर करना नहीं है। तो तो दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट और चौथे पॉइंट की बात करें तो आपको सबसे पहले उसमें आपको देख लेना है कस्टमर को जो प्रोडक्ट है उस पर रिटर्न पॉलिसी देखनी है। तो रिटर्न पॉलिसी कितने दिन की है और कितने उसमें कुछ कुछ कंपनियां पंद्रह दिन की देती है, कुछ कंपनियां एक महीने की देती है और कुछ महीने कुछ कंपनी कुछ प्रोडक्ट पर रिटर्न पॉलिसी ही नहीं है। तो इसलिए आपको सबसे पहले रिटर्न पॉलिसी भी देख लेना है, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। तो आपको जब भी आप online shopping करते हो तो उसमें आपको देख लेना है कि रिटर्न पॉलिसी है या नहीं। और उसमें भी दोस्तों आपको इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट पर तो खास ही देख लेना है कि रिटर्न पॉलिसी है या नहीं, और या तो रिप्लेस कर रिप्लेस पॉलिसी है या नहीं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि चार चार पॉइंट आपको पसंद आए होंगे। और दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।